ओम शांति। आज 31 जुलाई 2021 है और आज के बाबा के साकार रूप से चले हुए मधुर महावाक्यों को स्पष्ट करेंगी आदरणीय आशा दीदी। ओम शांति दीदी।
ओम शांति।
बाबा ने कहा, मीठे बच्चे, तुम्हें नशा होना चाहिए कि हमारा बाबा आया है हमें विश्व का मालिक बनाने, हम उनके सम्मुख बैठे हैं।
ये जो नशा है, नशा कौन सा? हम उनके सम्मुख बैठे हैं। जो पिता परमात्मा जिसको हम पुकारते रहे, वे स्वयं आए हैं, हमारे सम्मुख आए हैं, हमसे मिलन मना रहे हैं। तो बाबा कहते हैं इस बात का बहुत नशा होना चाहिए कि जिसको तुमने पुकारा तुम्हारे सामने है।
प्रश्न है, कर्मों की गुह्य गति को जानने वाले कौन सा पुरुषार्थ अवश्य करेंगे याद में रहने का? क्योंकि उन्हें पता है कि याद से ही पुराने हिसाब किताब चुकतू होते हैं। वे जानते हैं कि आत्मा अगर पुराने हिसाब किताब कर्म भोग चुकतू नहीं करेगी तो उसे सजाएं खानी पड़ेंगी और पद भी भ्रष्ट हो जाएगा, पुनर्जन्म भी ऐसा ही होगा।
हम्म। पुराने हिसाब किताब तो चुक तो करने पड़ेंगे ना, और उसका माध्यम साधन एक ही है, याद। और दूसरा है कि कोई भी नए विकर्म हम ना करें, नहीं तो धर्म भ्रष्ट और कर्म भ्रष्ट हो जाएंगे।
बाबा ने कहा, बच्चों को अपार खुशी का पारा चढ़ता है जब देखते हो बाप दादा सम्मुख आए हैं, और ये भी बच्चे जानते हैं कि पाँच हजार वर्ष बाद फिर से शिव बाबा ब्रह्मा तन में आया हुआ है।
ये नॉलेज है, नॉलेज है और अनुभूति है। जब नॉलेज के आधार से अनुभूति होती है, अगर केवल अनुभव सामने बैठे हैं और ये पता नहीं कि कौन बैठा है तो भी आनंद नहीं आएगा। लेकिन जब हमको ज्ञान है कि हमारे सामने कौन बैठा है तो उसका नशा चढ़ता है।
हमको लायक बना रहे हैं, हमको तमो प्रधान से सतो प्रधान बनने की युक्तियां बार-बार बता रहे हैं। युक्ति है बहुत सहज, बिल्कुल सहज याद बच्चों को सिखलाते हैं।
बाबा कहते हैं तुम जानते हो इस समय बाप आकर हम बच्चों को अडॉप्ट करते हैं। यूं तो तुम सब शिव बाबा के बच्चे हो, परंतु बाबा अपना कैसे बनाए जो हमको सुना सके और हम उनसे सुन सकें। शिव बाबा इस ब्रह्मातन से कहते हैं मैं तुम्हारा बाप हूँ।
ईश्वर बाबा निराकार, तो निराकार बाबा सर्वशक्तिमान है, वो चाहे तो ऊपर से भी सब काम कर सकता है, लेकिन वो नहीं करता है, क्योंकि बच्चे बाप के साथ जुड़ेंगे कैसे, पहचानेंगे कैसे। तो बाबा आते हैं, अपनी पहचान देते हैं, अपना परिचय देते हैं, हम बच्चों को अपने संबंध में लेते हैं, तब हमको वर्षा देते हैं।
भल जो अभी समझते हैं हम बहुत सुखी हैं, हमको इतने पदम हैं, इतनी मिल्स हैं, कारखाने आदि हैं, ये तो सब अल्पकाल के लिए हैं। अंत में तो बहुत त्राही त्राही करने लग पड़ेंगे, दुख के पहाड़ गिरेंगे, इतनी सारी मिल्कियत सेकंड में खलास हो जाएगी। बाप से तुमको सेकंड में वर्षा मिलता है। कहते हैं तुमको सेकंड में स्वर्ग की बादशाही देता हूँ। ये पुरानी दुनिया ख़त्म हो जाएगी, लड़ाइयाँ लगेंगी, नेचुरल कलामिटीज़ होंगी, सफाई तो चाहिए ना।
ये बाबा ने बतलाया कि देखो एक सेकंड में, एक सेकंड नहीं लगता महापरिवर्तन, एक सेकंड में राव रंक बन जाता है, एक सेकंड में रंक राव भी बन सकता है, एक सेकंड। तो समय का महत्व है। जो बाबा कहते हैं समय ऐसे एक सेकंड में चला जाता है, तो संगम युग पर ये जो समय है वो हमारा और ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अब हमारा ये कमाई का समय है, अब हमारा ये जमा करने का समय है, और ये समय अगर हमारा वृथा चला जाता है तो बहुत नुकसान है।
बाबा ने कहा तो अब बाप कहते हैं मेरी श्रीमत पर तुमको चलना है और किसकी मत पर न चलो। बाबा कहते हैं कि रक्षा तब की जाती है जब कुछ आपदा होती है। बाप कहते हैं तुमको कितना दुर्ग, तुमने कितना दुर्गति को पाया है। ये है रौरव नर्क, सब दुखी रोगी हैं। घर घर में देखो क्या लगा पड़ा है, दुखी दुख है। इसलिए पुकारते हैं बाबा हमारे दुख हरो सुख दो।
फिर बाबा ने कहा कि भक्ति मार्ग के चित्र सब पत्थरों के बने हैं। बाप पत्थरों से माथा मारते हैं। बाप कहते हैं तुम भल कितनी भी मेहनत करो, फायदा कुछ नहीं होना है।
बाबा ने कहा कि तुमने 2500 साल ये करके देखा, अब अब मैं तुमको ज्ञान देता हूँ, अब चाहे जो मर्जी करो, इससे फ़ायदा होने वाला नहीं, क्योंकि दुनिया ही दूसरी आने वाली है।
बाबा ने कहा कि आगे देवियों पर मनुष्य की बलि चढ़ाते थे। बाप कहते हैं तुम सुधरेले थे तो देवता थे, अब कितने पत्थर बुद्धि बन पड़े हो। तुमको स्वर्ग की बादशाही दी थी, कितने सोने हीरे जवाहरों के महल थे, अथाह धन था, वो क्या किया?
हम्म, बाबा हिसाब पूछते हैं, तुमको मैंने इतना सब कुछ दिया, इतना सब कुछ दिया, तो तुमने ये सब क्या किया? तो बच्चे रमणीकता में कहते हैं बाबा आपके ही तो मंदिर बना है।
तुम भी, बाबा ने कहा कि सब धर्मों को सतो रजो तमो में आना ही है, वृद्धि को पाना है। तुम भी झाड़ में हो ना, झाड़ में देखो अंत में ब्रह्मा खड़ा है, झाड़ के ऊपर चोटी में ब्रह्मा के चौरासी जन्म लेकर अंत में खड़ा है। तुम भी जो नीचे ब्राह्मण बैठे हो वही फिर अंत में पतित शूद्र बने हो, फिर नीचे राजयोग सीख रहे हो। तुम भी शूद्र थे, अब ब्राह्मण बने हो। ये बड़ी समझने की बातें हैं। फिर बाबा ने दिलवाड़ा मंदिर को याद किया कि ये चैतन्य दिलवाड़ा मंदिर वो है जड़। सतयुग में ये नहीं था।
ये ये मधुबन मधुबन है चैतन्य दिलवाड़ा, जहाँ पर दिल वाला, सबके दिलों को जीतने वाला बाबा स्वयं बैठा है।
तो बाबा ने कहा ये मम्मा बाबा और हम बच्चे बैठे हैं, हूबहू ये तुम्हारा मंदिर है। नाम ही रखा है मधुबन चैतन्य दिलवाड़ा मंदिर। फिर बाबा ने कहा कि पहले पहले शिव का मंदिर बनाते हैं, फिर देवताओं का बनाते हैं, खुद ही मंदिर बना बनाकर पूजा करते हैं, चौरासी जन्म तो भोगते हैं ना। आधा कल्प तुम पूज्य, फिर आधा कल्प पुजारी बनते हो। तुम अब तुम आत्म अभिमानी बनते हो नंबरवार। कोई तो बिल्कुल बाप को याद नहीं करते, देही अभिमानी रहते ही नहीं। यहाँ कितना समझाया जाता है, अरे तुम आत्मा हो, परमात्मा तुमको पढ़ाते हैं, आत्मा में ही संस्कार रहते हैं।
फिर बाबा ने आज विनाश को भी याद किया, तो आज बाबा सतयुग को याद कर रहे हैं कि सतयुग में गौवें भी बड़ी फर्स्ट क्लास होती हैं, उनको कामधेनु कहा जाता है।
काम जो सर्व की मनोकामनाएँ पूर्ण करने वाली।
जगत अम्बा सरस्वती भी कामधेनु है, 21 जन्मों के लिए सबकी मनोकामनाएं पूरी करती हैं।
वो ये जगदम्बा माँ संगम पर ही मिलती है हमको। जब शिव बाबा आते हैं, यज्ञ की स्थापना करते हैं, तो जगत पिता ब्रह्मा बाबा और जगत अम्बा मम्मा, मात पिता साकार रूप से, जिनके द्वारा फिर नई सारी सृष्टि का आरंभ होता है, वो हमको संगम पर ही प्राप्त होता है।
बाबा ने कहा कि मनुष्य समझते हैं भगवान आपे ही पूज आपे ही पुजारी, सब कुछ आप ही देते हैं, आप ही छीन लेते हैं। अच्छा, जबकि उसने दिया और लिया, फिर तुमको क्यों चिंता लगती है? तुम तो ट्रस्टी हो गए, फिर रोने की बात नहीं। फिर बाबा ने कहा कि
ये बाबा कहते हैं कि भक्ति में भोलापन कितना है। तो भगवान ने दिया, भगवान ने दिया तो बाबा कहते भगवान ने ले लिया, फिर रोते क्यों, उसकी चीज थी उसने ले ली।
अब बाप बच्चों को कहते हैं कि मैं आया हूँ, तुमको गुल गुल बनाकर साथ ले जाऊंगा।
हम्म।
मुझे बुलाते ही हैं पतित पावन आओ, पतित दुनिया पतित शरीर में आओ। ये है पतित, वो है पावन फरिश्ता, भेंट दिखलाते हैं।
ये बाबा ने ब्रह्मा की बात कही है। यह पतित अर्थात ये अभी पुरुषार्थ कर रहा है, वो है पावन फरिश्ता जो सूक्ष्म वतनवासी है।
तुम भी पतित से ऐसा पावन फरिश्ता बनेंगे। सतयुगी देवताओं को डेटी कहते हैं, सूक्ष्म वतन वासी हैं फरिश्ते। अब तुम फरिश्ते पवित्र बनते हो। बाप कितनी सहज शिक्षा देते हैं। यहाँ जब आते हैं तो कोई भी बाहर वाले मित्र संबंधी, घर घाट, धंधा धोरी आदि याद नहीं करना है।
नहीं होना चाहिए। बाबा कहते जब तुम आ गए हो बाबा के पास, सम्मुख बैठे हो और मधुबन में बैठे हो, फिर दुनिया भर की बातें याद करो, वो ठीक नहीं।
यहाँ आए ही हो योग की कमाई करने, तो इसमें लग जाना चाहिए।
हम्म, मधुबन में बैठते हैं तो फुल टाइम है ना अवेलेबल। बाबा कहते इधर उधर गंवाओ मत, बैठ के याद करो।
वरदान है अपने शांत स्वरूप स्टेज द्वारा शांति की किरणें फैलाने वाले मास्टर शांति सागर भव। वर्तमान समय विश्व के मेजॉरिटी आत्माओं को सबसे ज़्यादा आवश्यकता है सच्चे शांति की। अशांति के अनेक कारण दिन प्रतिदिन बढ़ रहे हैं और बढ़ते जाएंगे। अगर स्वयं अशांत नहीं भी होंगे तो औरों के अशांति का वायुमंडल वातावरण शांत अवस्था में बैठने नहीं देगा। अशांति के तनाव का अनुभव बढ़ेगा। ऐसे समय पर आप मास्टर शांति के सागर बच्चे अशांति के संकल्पों को मर्ज कर विशेष शांति के वाइब्रेशन फैलाओ।
ये हम लोग को अभ्यास करना है और इसमें है डेड साइलेंस, अशरीरी, अपनी स्वीट शांति की स्टेज जो दिव्य गुणों से, दिव्य संस्कारों से है, इसका अभ्यास करने से बाबा कहते हैं ये ऑटोमेटिकली वाइब्रेशंस बाहर फैलाएंगे।
स्लोगन है, बाप के सर्व गुणों का अनुभव करने के लिए सदा ज्ञान सूर्य के सम्मुख रहो।
अनुभव करना है तो ज्ञान सूर्य के साथ जुटे रहो। दुनिया वाले कहते हैं सूर्य को कोई देख नहीं सकता, सच्ची बात है, लेकिन ये ज्ञान सूर्य तो हमको सदा आलोकित करता है।
तो ये थे बाबा के आज के महावाक्यों का स्पष्टीकरण। यदि आपके मन में कोई सवाल है तो आप एसएमएस या व्हाट्सएप करें eight eight two six five double nine three zero nine पर, और हम आपके प्रश्नों का उत्तर प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम में देने का प्रयास अवश्य करेंगे। ओम शांति।